हेलो गाइस, मेरा नाम Hassan Siddiqui है। मैं fragrance रिलेटेड वीडियोस बनाता हूँ। अगर आपको इस टॉपिक में इंटरेस्ट है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और आज हम बात करने वाले एक oud ऑयल के बारे में जिसका नाम है dahnal oud rashid। अब दहनल oud का मतलब होता है oud का ऑयल, oud जो लकड़ी होती है उसका ऑयल, दहन का मतलब ऑयल होता है, और राशिद जो है इस पर्टिकुलर इत्र का नाम है। और ये जो आता है ajmal की तरफ से आता है। ajmal एक काफ़ी फेमस ब्रांड है, इंडिया में भी इसके कई सारे ऑफलाइन स्टोर हैं और ऑनलाइन भी ये आपको मिल जाएगा। ऑनलाइन जो है ये आपको amazon, फ्लिपकार्ट और भी बहुत सारी वेबसाइट हैं जहाँ पे आपको ये मिल जाता है। ajmal जो है ये एक मिडिल ईस्टर्न हाउस है, लेकिन इनकी जो शुरुआत हुई थी वो इंडिया से ही हुई थी। और इस ऑयल की कीमत जो है इनके स्टोर्स पर है वो है कुछ तकरीबन तीन हज़ार, क्योंकि उसकी उसकी एम आर पी यही है। और ऑनलाइन जो है वो ये आपको मिल जाएगा अट्ठारह सौ रुपये का अभी फ़िलहाल। मैंने जब इसको ख़रीदा था तब ख़रीदा था मैंने इसको तेरह सौ रुपये का। तो जिस कीमत में मुझे ये मिला था और जिस तरह की ये बॉटल है, जिस तरह का ये ऑयल है, उस हिसाब से ये मेरे लिए काफ़ी अच्छी डील थी। और मैंने उस वक्त कई सारे लोगों को लिंक्स वगैरह शेयर करी थी, तो कई सारे लोगों ने परचेज़ भी किया था। चलिए आज इसी के बारे में बात करते हैं और मैं इसको यहाँ पे थोड़ा सा लगा लेता हूँ। तो इसकी जो बॉटल क्वालिटी है वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। पूरी ये क्रिस्टल कट बॉटल है और उसके ऊपर इन्होंने dahnal oud rashid लिखा हुआ है अरेबिक में और एक तरफ इनका लोगो छपा हुआ है। ऊपर का ये जो पार्ट है ये प्लास्टिक है, लेकिन बॉटल जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। बॉक्स भी इनका काफ़ी अच्छा है, बॉटल इसमें आपकी सिक्योर रहेगी। और ये जो oud है ये मैं पहले ही बता दूं किसको पसंद आएगा और किसको नहीं आएगा। तो जिनको नहीं पसंद आएगा, एक लिस्ट वो है जो oud वगैरह बहुत टाइम से लगा रहे हैं, तो उनके लिए ये कोई बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग oud ऐसा नहीं होगा कि ये बहुत ज़्यादा माइंड ब्लोइंग है या फिर इस तरह से। और दूसरे वो लोग जो अभी इस perfume से इत्र में शिफ्ट हुए हैं या जल्द ही उन्होंने इत्र वगैरह लगाना स्टार्ट किया है, तो उन लोगों को ये स्मेल बिल्कुल भी नहीं पसंद आएगी, क्योंकि ये एक hindi oud की स्मेल है और ये अपने समझ लीजिए फुल स्कैंकीनेस और फुल फंकीनेस के साथ आता है। जो hindi oud होता है उसके अंदर फुल फंकीनेस और एक स्कैंकीनेस होती है, लेकिन अभी जो नई नई टेक्निक्स से लोग डिस्टिल करने लगे हैं उस स्कैंकीनेस को हटा देते हैं, लेकिन इसमें जो है वो पूरे फंकीनेस और स्कैंकीनेस इंडियन oud की पाई जाती है। अब इसकी स्मेल अगर मैं रिलेट करूं तो कुछ इस तरह से है कि एक समझ लीजिए कोई एक रूम है जो बहुत दिनों से बंद है और उसके अंदर समहाउ लकड़ी के ब्लॉक्स रखे हुए हैं और उसके ऊपर पानी पड़ रहा हो कई दिनों से, तो आप जब उसको कई दिनों के बाद खोलेंगे तो उससे जो स्मेल आती है मैं उसको इससे कहीं ना कहीं रिलेट कर रहा हूँ। तो कुछ इस तरह की इसकी स्मेल है कि समझ लीजिए एक लकड़ी है जो भीगी हुई है और अभी जल्दी सूखी है, कुछ इस तरह की उससे स्मेल आएगी। बैकग्राउंड में इसके एक समझ लीजिए स्ट्रॉन्ग एक वुडी स्मेल है, उसमें फंकीनेस नहीं आता जब ये ड्राई डाउन हो जाता है, लेकिन इनिशियल जो आधा घंटा मुझे लगता है इसमें अच्छी खासी एक कह दें कि एक स्कैंकी इसकी स्मेल रहती है। और इसमें एक साथ में वुडीनेस के साथ में कुछ स्पाइसेस की भी नोट आते हैं, मतलब इस तरह नहीं है कि कोई एक ख़ास स्पाइस की कार्डेमम या क्लोव का स्मेल आ रहा है, लेकिन इसके अंदर एक समझ लीजिए मिल्क की एक स्पाइसी सी नोट आ रही है। तो ये बैकग्राउंड में समझ लीजिए वुडीनेस है और साथ में स्पाइसीनेस इसके, लेकिन ऊपर वही जो हिंदी ऊद का स्कैंकीनेस होता है वो आता है। ये काफ़ी अच्छा ऑयल है उनके लिए जो अपना ऊद का सफ़र स्टार्ट करना चाहते हैं यहाँ से। बहुत खूबसूरत सी बॉटल है, ऑयल भी काफ़ी अच्छा है। परफॉर्मेंस मैं बोलूँ क्योंकि मैं इसको कई बार लगा चुका हूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा नहीं मिलती है, पाँच से छः घंटे ये कपड़े पर रुकता है और इसी तरह से स्किन पे भी ये बहुत ज़्यादा नहीं रुकता है। तो ये मेरा एक्सपीरियंस है इस ऑयल के साथ। हो सकता है आपको इसकी लॉन्जिविटी और परफॉर्मेंस ज़्यादा मिले। प्रोजेक्शन में अगर बोलूँ तो अगर आप इसको खोलेंगे बॉटल और लगाएंगे तो आसपास के लोगों को पता चल जाता है कि हाँ किसी ने कुछ लगाया है, और इसी वजह से मैं इसको अवॉइड करता हूँ पब्लिक में लगाना। मैं तभी लगाता हूँ इसको जब मुझे खुद इंजॉय करना होता है oud की स्मेल, तो मैं अक्सर करके इसको रात में लगाता हूँ। मौसम अगर मैं बोलूँ तो ये समर के लिए बिल्कुल भी नहीं, विंटर में लगाइए इसको, और या फिर अगर आपके रूम में एयर कंडीशन है तभी लगाइए, तभी इसकी स्मेल जो है अच्छे से खुल के आती है, वरना आप समझ लीजिए एक लकड़ी की तरह बेसिक से आपको एक स्मेल आएगी। कॉम्प्लीमेंट्स का ये भी यही सीन है, आपको वही लोग बताएंगे कि ये अच्छा है जो इस तरह की स्मेल को पसंद करते हैं। जैसे कि मेरे कज़िन हैं, मेरे साथ रहते हैं, तो उन लोगों को अच्छा खासा एक्सपीरियंस हो गया है oud का। स्टार्टिंग में वो भी बोलते थे अरे यार कि क्या स्मेल है, लेकिन अब जब कभी भी वो भी थोड़ा इस सब चीज़ों में इंटरेस्ट लेने लगे हैं तो उनको इस तरह की स्मेल अभी अच्छी लगने लगी है। लेकिन जो मेरे दूसरे घर के मेम्बर्स हैं उनको ज़रा से भी oud की स्मेल पसंद नहीं है, तो मैं थोड़ा सा अवॉइड करता हूँ अपने घर वालों के आसपास लगाने, लेकिन हाँ ये है कि मैं रात में इसको आराम से लगाता हूँ। तो कुछ इस तरह का ये ऑयल है और मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। इनके कई सारे ajmal के ऑयल्स हैं जिनके बारे में हम आने वाली वीडियोस में बात करेंगे। इसके से जो मेरा जो अगला टारगेट है वो है dahnal oud खलीफा, उसके बारे में हम भी हम वीडियो बनाएंगे। मेरे हिसाब से आप इसको ऑनलाइन ही परचेज़ करिए तो ज़्यादा सही रहेगा, और सेफ़ मिल जाता है। ajmal मोस्टली हर जगह ajmal ही इसको सेल कर रहा है, तो आपको फेक्स नहीं मिलेंगे इसके। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप जाइए और यहाँ से ख़रीदिए। और जैसा कि मैंने बताया है कि ये किसके लिए है, ये उन्हीं लोगों के लिए है जो इस तरह की oud की स्मेल को पसंद करते हैं। अगर आप इस तरह की स्मेल को पसंद नहीं करते हैं तो प्लीज़ आप इसको मत लीजिए, वरना आप मुझे भी गाली देंगे, ajmal को भी गाली देंगे और उनको भी गाली देंगे जो कमेंट सेक्शन में बोल रहे हैं कि बहुत खूबसूरत है ये। तो आप इस बात का थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होती है किसी और वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।